कैसे हैं आप सब? आइए अच्छे होंगे। मैं K. P Sant आप सभी का न्यू वीडियो में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी को ये नया हाईवे मैं दिखाने वाला हूं और आप सभी को बता दूं कि shamli से लेकर और Saharanpur तक का व्यू है। बीच बीच में देखेंगे कहां कहां कंस्ट्रक्शन इसका बचा हुआ है दोस्तों। और हाईवे का नाम है NH-709B। ये पहले ही बन के कंप्लीट हो जाना चाहिए था, लेकिन नहीं हो पाया। देख सकते हो अभी ये फ्लाईओवर नया बना है स्टील का, इस पर जो रोड निकल रही है वो स्टील का स्ट्रक्चर लगाया गया है। और देख सकते हो अभी रिसेंटली में ही बनाया गया है। इस पर अभी लैंड मार्किंग का भी काम किया जाना बाकी है दोस्तों। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए K. P Sant को लाइक शेयर कमेंट करो। ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लेना, नीचे रेड कलर का बटन होता है प्रेस कर देना, तुरंत बेल आइकन बजा देना, चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा दोस्तों। आप सभी को बता दूं ये छोटी सी नहर है जिसमें कि अब पुलिया बनाई जा रही है। पुलिया बनाने के बाद में इस पर कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हो चुका है। दोनों साइडों की अभी रोड बची हुई है दोस्तों। फोर लेन हाईवे है दोस्तों। पहले ये टू लेन का हुआ करता था, अब ये फोर लेन कर दिया गया है दोस्तों। टू लेन इस साइड यानी कि फोर लेन का हाईवे है। तो इस पर कंस्ट्रक्शन वर्क चल रहा है, वही आपको दिखाएंगे और देखेंगे भी। आप सभी को बता दूं कि जैसे हम निकलते हैं सबसे ज़्यादा जो काम बचा हुआ है दोस्तों वो तो एक ये पुलिया का बचा हुआ है, देख सकते हो, जिस पर अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है। इस पर डी एम की डी बी डी बी एम की लेयर डाली जा रही है कंक्रीट। और उसके बाद में ये रामपुर में रेलवे लाइन के ऊपर भी दोस्तों एक फ्लाईओवर का निर्माण किया जा रहा है, जिस पर स्टील का स्ट्रक्चर द्वारा ब्रिज बनाने का काम किया जा रहा है। स्टील का स्ट्रक्चर तो बन के बिल्कुल कंप्लीट कर लिया जा चुका है, लेकिन अब वो पिलर के ऊपर सेट करना बाकी बचा हुआ है। वही आप सभी को देखने के लिए मिलेगा इस वीडियो में, तो देखते रहो एंड तक। K. P Sant अपने चैनल पर इसी तरीके से हाईवेज कंस्ट्रक्शन का वर्क दिखाता रहता है, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता है दोस्तों। और आप लोग बताना कि आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा। ऐसे ही वीडियोस देखो K. P Sant के चैनल पर। चलते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं, दिखाएंगे चल के। ये चला जाता है ननौता के लिए, ननौता जो अभी आप लोगों ने बोर्ड देखा। यहाँ तक ये रामपुर स्टार्ट हो जाता है और ये सी रामपुर पे ही दोस्तों रेलवे लाइन का, रेलवे लाइन के ऊपर क्या क्या फ्लाईओवर बनाने का काम किया जा रहा है। काफ़ी लंबा चौड़ा फ्लाईओवर है, देख सकते हो आप। आप सभी आरई पैनल को अब लगाया जा रहा है। आरई पैनल को लगाने के बाद में फिर इस पर अर्थवर्क का काम किया जा रहा है। देख सकते हो साइडों से आप सभी किस तरीके से यहाँ पर काम चल रहा है। तो काफ़ी अभी लंबा चौड़ा इसको फ्लाईओवर को बनाया जाना है। दोनों साइड के रैंप आधे आधे बन चुके हैं दोस्तों। अभी बीच का जो पार्ट है, मेन पार्ट है, वो बचा हुआ है। देखो अभी यहाँ पर भी आरई पैनल को लगाया जाएगा, फिर उसके बाद में अर्थवर्क का काम किया जाएगा। यहाँ पर ये अंडरपास है, रेलवे लाइन से पहले इस अंडरपास को मतलब यू टर्न लेने के लिए ही बनाया गया है दोस्तों।
आप लोग देख सकते हो किस तरीके से यहाँ पर रामपुर रेलवे लाइन के ऊपर दोस्तों फ्लाईओवर का निर्माण चल रहा है। अभी देखो ये अंडरपास है ना, अंडरपास को क्रॉस करने के बाद में इधर भी आरी पैनल को लगाया जाएगा, अर्थवर्क का काम किया जाएगा। तो काफ़ी लंबा चौड़ा स्ट्रेच है और जो भी वक्त लगेगा इस हाईवे में वो यहीं लगेगा रामपुर में दोस्तों। देख सकते हो स्टील का स्ट्रक्चर बना के तो पहले ही कंप्लीट कर लिया दोस्तों, इन्होंने असेंबल कर लिया है, लेकिन अब ये पिलर के ऊपर रखा जाना बाकी है दोस्तों, रेलवे लाइन के ऊपर। तो अभी तो देखो ये पिलर बन रहे हैं जिन पे पियर कैप का भी काम हो चुका है, इधर भी पिलर अभी बनाए जाएंगे। एक साइड के तो बन चुके हैं, दूसरे साइड के अभी बनने बाकी हैं। तो अभी काफ़ी सारा काम है इस रेलवे ला-, इस रेलवे लाइन के ऊपर फ्लाईओवर को बनाना काफ़ी चैलेंजिंग भरा भी होता है। और देख सकते हो कितना जाम जुम का सामना करना पड़ता है, देख सकते हो आप लोग। अभी तो रैंप ही बन के कंप्लीट नहीं हो पाए हैं, उसके बाद में फिर उधर काम किया जाएगा। तो ऐसे ही वीडियो देखो K. P Sant के चैनल पर, K. P Sant लाता रहता, आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहता है दोस्तों। देखो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा K. P Sant को सपोर्ट करो दोस्तों, तो आप लोगों के बीच में अपडेट ऐसे ही मैं लाता रहूँगा और आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा दोस्तों। तो आप सभी इंजॉय करो, मिलते हैं आपसे लास्ट में। अब आप देख सकते हो कितना लंबा चौड़ा ये फ्लाईओवर बनाया जा रहा है दोस्तों रामपुर का। आप लोग देख सकते हो कंस्ट्रक्शन चल ही रहा है अभी, देख सकते हो ये आरी पैनल लगाने के बाद में अर्थवर्क का काम चल रहा है, दोनों रैंप बनाने का काम किया जा रहा है और बीच के अभी पियर बचे हुए हैं एक साइड, उस साइड के, इस साइड के तो बन के बिल्कुल कंप्लीट हो चुके हैं दोस्तों। तो वही मैंने सोचा क्यों ना आप लोगों को दिखाया जाए और बताया जाए, और आप लोग बताना कि आप सभी को ये वीडियो कैसा लगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।